हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
मुस्लिम धर्मगुरु गाजी फकीर का निधन, समाज के मसलों को सुलझाने के लिए कोर्ट लगा देते थे फैसला। पश्चिमी राजस्थान में मुसलमान समाज के धर्मगुरु गाजी फकीर का लंबी बीमारी के बाद मंगलवार तड़के दोपहर के एक निजी अस्पताल में निधन हो गया। जैसलमेर निवासी गाजी फकीर पाकिस्तान में मुसलमान समाज के बड़े धर्मगुरु पीर पगारों के नुमाइंदे थे। जैसलमेर बाडमेर की राजनीति में मजबूत पकड़ रखने वाले गाजी फकीर का पूरा परिवार लंबे अरसे से राजनीति में सक्रिय है। इनके खिलाफ खोली गई हिस्ट्री शीट भी बहुत चर्चा में रही है। प्रदेश के कैबिनेट मंत्री सालेह मोहम्मद के पिता गाजी फकीर काफी दिन से बीमार चल रहे थे। कुछ दिन पूर्व वे कोमा में चले गए थे। इस पर उन्हें जोधपुर के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। मंगलवार सुबह करीब साढ़े तीन बजे उन्होंने अंतिम सांस ली। उनके पांच पुत्र हैं। प्रदेश में चाहे भाजपा या फिर कांग्रेस की सरकार हो, लेकिन गाजी के प्रभाव में कभी कोई कमी नहीं आई। मुस्लिम समाज पर रही मजबूत पकड़। सीमावर्ती जैसलमेर बाडमेर की राजनीति में गाजी फकीर की बरसों तक मजबूत पकड़ रही। मुसलमान समाज के वोट हमेशा से उनके इशारों पर ही पड़ते रहे हैं। पाकिस्तान में स्थित पीर पगारों के भारत में प्रतिनिधि की भूमिका वे बरसों से निभाते आ रहे हैं। सीमावर्ती क्षेत्र में उन्हें बहुत अधिक मान सम्मान हासिल था। कहा जाता है कि गाजी फकीर का अलग से सामाजिक न्यायालय चलता था। मुसलमान समाज के बीच होने वाले विभिन्न प्रकार के मसलों को सुलझाने के लिए वे बाकायदा अपना कोर्ट लगाकर फैसला देते थे। उनके फैसले को समाज के लोग सहर्ष स्वीकार करते रहे हैं। परिवार राजनीति में सक्रिय। गाजी फकीर की बरसों तक राजनीति में मजबूत पकड़ का अंदाज इसी से लगाया जा सकता है कि उनके भाई फतेह मोहम्मद, बेटे सालेह मोहम्मद व अब्दुल फकीर जैसलमेर के जिला प्रमुख रह चुके हैं। साथ ही एक बेटा अमरुद्दीन प्रधान है। उनके बेटे सालेह मोहम्मद इस समय गहलोत सरकार में मंत्री पद पर हैं। कोरोना संक्रमित सालेह मोहम्मद इस समय जयपुर में स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं। ऐसे में उनके आज जैसलमेर पहुंचने पर संशय बना हुआ है। जागरूक टीवी की बाडमेर से खास रिपोर्ट।